तो आज बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक के बारे में जिसको आपको जानना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यानी अगर आप सोच रहे हो कि हम गल्फ़ कंट्री में जा कर के काम करेंगे, यानी जॉब्स के लिए जाना चाहते हो, चाहे Saudi, Dubai, ओमान, बहरीन चाहे या किसी भी कंट्री में जाना चाहते हो, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही यूजफुल रहेगा। इसलिए कि सबसे बड़ा मैटर रहता है क्या चीज़ का, तो खाने को लेकर के। यानी इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि कंपनी जो हमें कैंटीन से खाना देती है, यानी फ्री फूड रहता है, वो बेटर है या खुद से बनाकर जो खाते हैं वो बेटर है, यानी कौन सा बेटर है। इसलिए कि वहाँ पर अगर आप जाइएगा तो एक दो दिन के लिए तो नहीं जाइएगा, दो साल, चार साल, पाँच साल, यानी जितना हो सकता है उतना आप रुक सकते हैं। यानी कंपनी अच्छा है तो दो चार पाँच साल रुकना ही पड़ेगा। और डेली का काम रहेगा आपका खाना बनाना, और खाना या कैंटीन से खाओ या जैसे खाओ, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको यही समझाऊंगा कि कौन सा बेटर है, इसलिए कि अच्छा खासा अनुभव है, लगभग तेरह चौदह साल का एक्सपीरियंस है मेरे पास गल्फ़ का, और ख़ुद से भी बनाकर खाना खाया हूँ और कंपनी का भी खाना खाया हूँ, ठीक है। और साथ ही साथ मैं आपको ये बताऊंगा कि यानी आपको कंपनी कुछ पैसे देती है, जैसे दो सौ रियाल, तीन सौ रियाल, यानी आपका जो बेसिक सैलरी है उसके बाद दो सौ या तीन सौ रियाल देती है और बोलती है कि आप खुद बनाओ और ख़ुद खाओ। यानी जिसमें अगर फूड फ्री नहीं है, कैंटीन नहीं है, वो आपको पैसे देती है, यानी इंडिया का पाँच हज़ार या छः हज़ार रुपये देती है। तो क्या आप पाँच या छः हज़ार रुपये में गल्फ़ कंट्री में बना कर खाना खा सकते हो, यानी आपके लिए ये परफेक्ट है कि नहीं, इस वीडियो में मैं डिटेल्स में समझाऊंगा। अगर ये वीडियो एंड तक देखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपके लिए कौन सा परफेक्ट रहेगा, यानी कंपनी जो खाना दे रही है वो अच्छा है या आप बना कर खाओगे वो अच्छा है। तो चलिए शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें Shahjad Deewana चैनल को, साथ ही इस घंटे को दबाएं ताकि आपको मिल पाए हमारी वीडियो बिना किसी रोक टोक के।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार व सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद Shahjad और आप देख रहे हो Shahzad Deewana व्लॉग्स। यानी ये वीडियो बनाने का रीज़न यही था कि दो साल पहले मैं एक वीडियो बनाया था जिस पर आज 1.5 मिलियन व्यू है और लगभग बाईस सौ के आसपास कमेंट्स हैं और 66,000 लाइक्स हैं। तो उस वीडियो में मैं यही बताया था कि गल्फ़ का खाना कैसे होता है, लेकिन उस पर इतना लोग कमेंट्स किए थे कि भाई आपको अगर ये खाना अच्छा नहीं लग रहा तो होटल में जाकर खा लो, ठीक है, या खुद से बनाकर खा लो। कौन कौन सा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है इस वीडियो में मैं यही बताऊंगा। कहना बहुत आसान है कि आप खुद से भी बनाकर खा सकते हो या होटल में भी खा सकते हो, एकदम इजी है कहना, लेकिन जो वहाँ रहता है उसी को मालूम है कि प्रॉब्लम वहाँ क्या होता है। चलते हैं मेन टॉपिक की ओर। मेन टॉपिक की ओर जाने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जितने भी मेरे पुराने व्यूअर हैं वो इस वीडियो को अभी लाइक कर दें, और जो नए व्यूअर हैं मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो ये जो रेड कलर का बटन दिया हुआ है इसको दबा करके सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी दबा देना, ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूं वो नोटिफिकेशन के जरिए मिल जाए। अगर आप किसी भी कंट्री में जाओगे काम के लिए, जैसे Saudi, Dubai, Oman, Bahrain, Qatar या कोई भी कंट्री में जाओगे तो आपका जो ड्यूटी रहेगा वो 8 घंटा नॉर्मल रहेगा। उसके बाद आपका ओवर टाइम हो गया, जैसे 2 घंटा, 3 घंटा, 4 घंटा ये हो गया, यानी ये आपका ड्यूटी हो गया। तो मैं 8 घंटे का बता रहा हूँ कि अगर आपका 7 बजे स्टार्ट हो रहा है ड्यूटी, तो अगर आप खुद से खाना बना रहे हो तो आपको कितना बजे उठना पड़ेगा कि आप लंच बनाओगे, फिर से अपना ब्रेकफास्ट बनाओगे, तभी ना ब्रेकफास्ट करके फिर लंच को लेकर जाओगे, तो वहाँ दोपहर में जैसे 1 बजे लंच होता है तो वहाँ आप खाओगे, ठीक है। तो ये एक थोड़ा प्रॉब्लम रहता है उन लोगों के लिए जो जिनको खाना बनाने में प्रॉब्लम रहता है, ठीक है। और कॉस्ट कितना आता है वो वीडियो के एंड में बताऊंगा कि बनाने में कॉस्ट कितना होता है। ये तो अपना सेल्फ हो गया कि हम खुद से बनाएंगे तो हमें सुबह उठना पड़ेगा, फिर उसके बाद बनाएंगे, फिर उसको पैक करेंगे, फिर ब्रेकफास्ट करके तब हम जाएंगे, ठीक है। लेकिन यही चीज़ अगर कंपनी खाना दे रही है तो आपको उठना है, फ्रेश होना है और डायरेक्ट वहाँ पर जा कर के ब्रेकफास्ट करना है, फिर बस में बैठना है, उसके बाद आराम से आप काम पर निकल जाओगे। तो ये एक फ़ायदा उन लोगों के लिए है जिनको खाना बनाने में बहुत प्रॉब्लम होता है। ये चीज़ जो है वो एक दिन के लिए नहीं है, जितना दिन आप वहाँ पर रहोगे ये चीज़ का हमेशा सामना करना पड़ेगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि क्या आप डेली 5 बजे सुबह उठ करके फ्रेश होकर के फिर खाना वाना बना करके फिर अपना लंच पैक करके लेकर जा सकते हो साइड पे, या आपके लिए ये खाना अच्छा है जो कि सुबह कंपनी प्रोवाइड कर रही है, ठीक है, ये अच्छा है या खुद से बना रहे हो ये। अब रही बात इसमें क्वालिटी की कि क्वालिटी किसका बेटर है, तो यार जाहिर सी बात है कि आप खुद से बनाओगे तो अच्छा बनाओगे, जो दिल करेगा वो बनाओगे। लेकिन ये भी लोग भी जैसे ये जो मॉर्निंग में कंपनी प्रोवाइड करती है ये भी अच्छा खासा नाश्ता प्रोवाइड करती है, ठीक है, अच्छा खासा ब्रेकफास्ट प्रोवाइड करती है, लेकिन इनका एक शेड्यूल रहता है, यानी हफ्ते का शेड्यूल बनेगा जिसमें आपको 2 या 3 दिन बहुत अच्छा लगेगा, बाकी के दिन लगेगा क्या यार डेली डेली एक ही चीज़ मिलता है। हफ्ते का शेड्यूल रहता है कि आपको सुबह अंडा ब्रेड मिल सकता है या रोटी और दाल मिल सकता है, तो ये शेड्यूल रहता है। लेकिन फिर भी आदमी कंटिन्यू जैसे 2 महीना, 4 महीना, 5 महीना खाने के बाद थोड़ा ये वाला खाना जचता नहीं है, लेकिन खुद से बनाएंगे ना तो वो अपने इच्छा के अनुसार बनाएंगे और वो जमता है, ठीक है। तो इसमें प्रॉब्लम है सुबह उठ करके बनाना, इसमें ये चीज़ का फ़ायदा है, खाओगे और फिर निकल लोगे, ना बर्तन धोने का झंझट, ना सब्जी काटने पीटने का और बनाने का झंझट। ये आपके ऊपर डिपेंड है कि कौन सा आप चूज करते हो। ये तो हो गया ब्रेकफास्ट का शेड्यूल। अब चलते हैं लंच के लिए। लंच जो है वो तो खुद से बना कर लेकर आए हो तो आप खा सकते हो, ठीक है। लेकिन ये क्या करते हैं कि आपको गरम एकदम यानी जो ताज़ा होता है वो बना कर ला करके आपको या तो साइड पर देंगे, नहीं तो आपको ले जाकर कैंटीन में खिलाएंगे। यानी अगर आप काम कर रहे हो आसपास तो आपको कैंटीन मिलेगा, लेकिन अगर 20 किलोमीटर 40 किलोमीटर काम कर रहे हो दूर, तो वो पार्सल जाएगा आपके लिए, फिर वहाँ आप खा सकते हो, ठीक है। लंच वाले खाने में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, इसलिए कि आप तो सुबह में ही जो मेहनत किए हो वही चीज़ आप ले करके आए हो, ठीक है। और इधर जो है वो कंपनी ला रही है कि एकदम फ्रेश ला रही है, और ये आपको मिलेगा तो सुबह का मिलेगा, तो इसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं है। सबसे ज़्यादा दिक्कत होता है शाम के टाइम कि अगर आपका ड्यूटी मान के चलिए 10 घंटा 12 घंटा चल रहा है, यानी सुबह 7 बजे आ रहे हो, फिर 8 बजे रूम पर जा रहे हो, उसके बाद फिर जाओगे, फिर खाना बनाओगे, फिर खाओगे, फिर सोओगे, तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है यार। लेकिन अगर कंपनी का डिनर का बात करें तो आप ड्यूटी से आओगे, अपना नहाओगे, कपड़े वगैरह चेंज करोगे और डायरेक्ट मेस में पहुंच जाओगे, यानी कैंटीन में पहुंच जाओगे और आराम से सुकून से बैठ कर खाओगे, फिर अपना हाथ मुंह धोओगे, थोड़ा सा इधर उधर घूम करके आराम से सो जाओगे। लेकिन खुद से बनाओगे तो आते ही आपको या तो सब्जी काटना पड़ेगा, बर्तन धोना पड़ेगा। ऐसे काफ़ी लोग रूम में रहते हैं, जैसे एक दूसरे का अपना काम बांट दिए हैं कि भाई तुम सब्जी काट देना, मैं बर्तन धो दूंगा, मैं चावल बना दूंगा, मैं रोटी बना दूंगा, तो इस हिसाब से मैनेज हो जाता है। लेकिन फिर भी भाई मेहनत पड़ता है, यानी आपका अगर ओवर टाइम चल रहा है 2 घंटा या 4 घंटा तो थोड़ा प्रॉब्लम होगा। अगर 8 घंटे का ड्यूटी है ना तो आप खुद से बनाकर खाओगे, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा है। तो आप समझ गए कि खुद से अगर बनाते हो तो कौन-कौन सा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा और कंपनी अगर आपको खाना दे रही है तो उससे आपको क्या फ़ायदा है, ठीक है। अब कंपेयर करते हैं पैसे का, यानी कि 200 रियाल या 300 रियाल, इससे ज़्यादा Food का बहुत कम चांस है कि मिलेगा। यानी कोई भी कंपनी आपको 200 रियाल देगी या 300 रियाल देगी, ठीक है, यानी इंडिया का 5 से लेकर के 6000 रुपये देगी। तो इसमें क्या आप परफेक्ट तरीके से बनाकर खाना खा सकते हो? तो एक शब्द में बोलूँ तो भाई नहीं, 200 और 300 रियाल में पॉसिबल नहीं है। आपका 300 से प्लस ही जाएगा, 400 में हो सकता है, 450 में हो सकता है, लेकिन 300 से कम नहीं होगा, 300 से प्लस ही होगा, यानी 6000 से ऊपर जाएगा और 10,000 से नीचे रहेगा। इसी के बीच में आपका एक महीने का खाने का खर्च पड़ेगा। जो आपको खाना दे रही है वो खाना ठीक ही रहता है, बहुत ख़राब नहीं रहता, अच्छा रहता है, लेकिन खाते खाते वो थोड़ा सही नहीं लगता।
पड़ेगा, ठीक है।
और इधर क्या है कि भाई आप सही तरीके से बनाओगे, थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा और थोड़ा जेब से पैसे खर्च करना पड़ेगा। इधर क्या होगा कि आपका जो सैलरी आएगा वो सीधा बचेगा, ओवर टाइम वगैरह हर चीज़ आपका बचेगा, और इधर जितना भी आएगा उसमें से थोड़ा खर्च इसमें भी हो जाएगा। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा चूज करोगे, यानी खुद से बनाओगे तो थोड़ा पैसे लगेंगे और कंपनी देगा तो थोड़ा खाना बढ़िया नहीं मिलेगा, लेकिन इसमें आपको समय मिलेगा, आपके बॉडी को आराम मिलेगा, ठीक है। लेकिन इसमें खाना अच्छा मिलेगा लेकिन बॉडी को आराम कम मिलेगा। अगर मैं अपना ओपिनियन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा तो मैं चूज करूंगा कंपनी का खाना।
इसको इसलिए नहीं करूँगा कि इसमें ना लाइफ बहुत बिजी रहता है। पैसे का अलग बात है कि आपका थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा, लेकिन लाइफ इतना बिजी रहता है ना कि आप एकदम परेशान रहोगे। इसमें क्या होता है कि आपको खाना मिलेगा, खाना खाने के बाद आराम से घूम सकते हो। हम लोग तो खाना खाने के बाद थोड़ा सा क्रिकेट खेल लेते थे रात में, तो इसलिए मुझे अच्छा ये लगता है, ठीक है। और कितना भी ओवर टाइम हो, अगर साइड पर गए हो आप काम करने के लिए, अगर फोरमैन बोलता है, सुपरवाइजर बोलता है कि Shahjad 2 घंटा और आज काम करना है, तो आराम से रुक जाओगे, खाने का टेंशन नहीं रहेगा। वो तो कंपनी का टेंशन है, वो कहाँ से मैनेज करेगी। लेकिन अगर खुद से बना रहे हो, वहाँ पर अगर ओवर टाइम है तो आप बोलोगे नहीं सर मुझे जाना है, इसलिए कि मुझे खाना भी बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं आप लोगों के ऊपर छोड़ देता हूँ कि कमेंट सेक्शन में बताना कि कौन सा आपके लिए परफेक्ट है, यानी खुद से बनाने के लिए या कंपनी। मेरा जो ओपिनियन था मैं आप लोगों के साथ शेयर किया, इसलिए कि 5.5 साल खुद से बनाकर खाया हूँ, कंपनी ने जो खाना दिया है वो 3.5 साल खाया हूँ, ठीक है। लेकिन मुझे बेटर लगा कंपनी का, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आपके अनुसार कौन सा खाना बेटर रहेगा। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि कौन सा खाना आपके लिए बेटर है। और इस टॉपिक पे किसी ने वीडियो नहीं बनाया था तो मैंने सोचा ये बना देते हैं, ठीक है। इस वीडियो से अगर आपको थोड़ा सा भी फ़ायदा मिला होगा तो समझूंगा कि मेरा मेहनत सफल हो गया। तो वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। और हर बार की तरह कहना चाहता हूँ कि सुनो सबकी, करो अपने दिल की। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। Take care.